दोस्तो नमस्कार मैं मुकेज जोशी इंडियन इंस्टूट ऑफ एक्सिलेंस से आज चार मार्च माशिवरा त्रीकी आप सभी को बहुत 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 शुब कामना है दोस्तो आज मैंने आपको टॉपिक दिया हुआ था एज लेड़ी बी पाउरफूल इन एलाईसी एजनसी आठ मार्च को महिला दिन आ रहा है वो मन्स डे आ रहा है तो सोचा आज चार मार्च को लेड़ी ने किस तरह से इस लाइन के अंदर में सक्सेस्फूल हो सकते हैं एलाईसी एज़नसी को अगर हम लेड़ी के नजर से अगर हम देखे तो क्या हो सकता है इसके स्ट्रेंथ क्या है इसके लिमिटेशन्स क्या है वो भी हम लोग साथ-साथ में देखेंगे सबसे पहले हम लोग यह देखेंगे दोस्तों कि इसकी strength क्या है देखें यह कोई नोकरी नहीं है आप अगर LIC agency करके अगर आप काम कर रहे है बिंग अ लेडी this is not at all a job यह कोई 8 गंटे 10 गंटे की आपको duty कहीं master sign करना किसी को reporting करना यह सारी चीज़ें इसके अंदर में होती नहीं है आप सोचिए यह freelancing work है आज करोडो महिला आए जैसे मैं कह रहा हूँ ऐसे नोकरी कर रही है आज अगर family को संबालते हुए बच्चों को संबालते हुए हर चीज़ को संबालते हुए अगर वो अपने आपको adjust करके आट गंटे दस गंटे की duty आट गंटे की duty दो गंटे का traveling मुंबई के अंदर में तो करोडो महिला ऐसी है हाँ कि जिनको कम से कम दो गंटे का आने जाने का उनको traveling देना पड़ता है बट in spite of that also ये लोग manage कर रहे है जबकि agency के अंदर में आप freelancing है agency के अंदर में आपको कहीं लंबा जाना नहीं है आप चाहे आपी के इलाके के अंदर में काम कीजिए कोई ज़रूरी नहीं है तीस किलोमेटर चालिस किलोमेटर दूर आपको जाने की आपके आसपास के एक दो किलोमेटर रेडियेशन में आप आराम से easily आप काम कर सकते है लेडी को किस तरह से काम करना चाहिए उसकी strategy में देखिए मैं जैंट्स हूँ मैं देखता हूँ इर्द गिर्द कहीं सारी लेडी होती है और how they are working अगर मैं kitchen की बात करूँ तो कितने easily kitchen को दो हाथ है एक लेडी है लेकिन कितने easily एक साथ में तीन तीन चार चार काम लेडी संबाल लेती है एक लेडी घर के अंदर में बातरूम के अंदर में washing machine चालू करके कपड़े चालू करके आई है kitchen में आके एक side पर उसने cooker रखा हुआ है गैस के उपर में दूसरे गैस के उपर में उसने सबजी रखी हुई है और तीसरे हाथ में उसके हाथ में वो आटा बुन रही है एक साथ उसका सोचो कितना काम हो रहा है एक दो तीन और washing machine चार चार काम एक साथ में उसके हो रहे लेडी को मैं क्या समझाओं कि किस तरह से आपने manage करना है लेडी जो है वो बहुत powerful management experts है आज दुनिया के अंदर में देखो तो ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी बड़ी कंपनियों के अंदर में आज लेडी को उस्थान दिया गया है CEO लेवल के उपर में because the nature real ability you can manage, लेडी can manage very powerfully जेंट्स ने हम लोगों ने ये सिखना चाहिए लेडी के ये power को हम लोगों ने सिखना चाहिए कि कितना powerfully एक ही front के उपर में वो कितने अलग-अलग avenue में वो लोग काम कर लेते हैं कुछ examples मैं आप लोगों के साथ में share करना चाहूंगा मेरे workshop के अंदर में बहुत सारी लेडी participant आती है अब ये recent जो workshop हुआ तो उसमें तो मैं बोल सकता हूँ 60-40 का batch था मतलब 60% jains थे 40% ladies उसके अंदर में थे एक lady ने जो sharing किया था क्योंकि हम assignment देते हैं कि आपको काम करना है आपको work करना है किस तरह से work करना है ये तिन दिन का जो मेरा basic course में उसे बहुत सारे assignment हम लोग छोटे-छोटे assignment देते वो तिन दिन के तवरान भी मैं assignment देता हूँ मेरा ये assignment होता है कि पहले दिन के अंदर में 8 गंटा complete सुनने के बाद मुझे सुनने के बाद में मेरे दिये हुए assignment के उपर अगर जो लोग भी काम करते हैं जो लोग work करते हैं तो they should earn within 3 hours they should earn 10,000 rupees commission उसके पूरी strategy मैं उनको देता हूँ अब देखिये मेरे workshop में जो lady participant आती है वो किस तरह से work करती है सुबह 9 बज़े से लेके शाम को 6 बज़े तक मेरा workshop एटेंड किया एक lady मेडम की बात कर रहा हूँ उन्होंने full day एटेंड किया मैंने assignment दिया था कि आपको 6 बज़े छुटने के बाद में 6 बज़े से लेके रात को 11 बज़े तक आपको कम से कम 3 लोगों को मिलना है और जो मैंने कहा उस हिसाब से 3 लोगों को मिलना है वो lady ने दूसरे दिन के workshop में morning में उसने sharing किया कि sir मैं I am coming from joint family आज कम से कम 12-14 लोगों का हमारा परिवार है और ये परिवार का खाना पकाना मेरे जिम्मेदारी है शाम को छुटने के बाद आपने कहा 3 लोगों को मिलना है लेकिन मैं यह सोच रही थी कि मैं कैसे मिल पाऊंगी क्योंकि 12-14 लोगों का घर पे जाके खाना मेरे को पकाना है पंजाबी फैमिली से थी घर पे जाने के बाद में मैंने एक किलो सबजी कोई भी बेंडी लिया था वो एक किलो बेंडी मुझे काटना था मैंने क्या किया साफ करने के बाद में एक बरतन में लिया और चाकू लेके मैं पडोसन के पास चली गई और वहाँ जाके मैंने कहा मुझे अकेलापन घर में लगता है सब लोग अभी बाहर गए बच्चे भी टूशन गए हुए तो सोचा मैं अकेली बैट के मैं सबजी काटू उससे अच्छे आपके साथ में थोड़ी बाते भी हो जाएगी और मैं सबजी काट लेती हो अरे आईए आईए बैटी है बैटी है भावी जी खाफी दिनों के बाद आप आए उपर से उस पडोसन ने उनका स्वागत किया बैटने के बाद 15-20 मिर्ट डिसकेशन होता होता सबजी काटते काटते उसने वो लेड़ी बोल रही है सर मैं बेंडी काटते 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 20 मिर्ट तक जैसे आपने इंशॉरंस का महतुआ मैंने जो समझाने को बोला था को इसमें से मिलते जाएंगे आप सारे वीडियोज आप यूटूब पे देख सकते हैं तो जाके बोले सर मैंने इंशुरंस का इंपॉर्ण्स समझाया इंशुरंस का इंपॉर्ण्स समझने के बाद वो लेड़ी इंशुरंस अपने हस्मन के लिए कराने के लिए इतनी प्रेरित हो गई, बोलती है भावी जी एक काम करे, मेरे हजबर आएंगे, मैं उनको समझा देती हूँ, और आज रात को ही मैं आपके घर पे उनको लेके आती हूँ, एक दस मिनट के लिए उनको भी समझा देना, अल्टिमेटली देखो क्या हो गया, एक मिटिंग भी हो गई, सबजी का कटिंग भी हो गया, घर पे आया, घर पे आने के बाद में बोले, मैंने क्या किया, कि अभी भेंडी को पकानी के लिए रखना था, इस साइड की परोसन को मैं बुला के लेके आई, और उसके साथ मैंने बात किया, सबजी पकाते पकाते, सेम चीज मैंने कहा, बोले मैं अपना सबजी बना रही थी और पास में मैंने इंशॉरंस के इंपोर्डन्स को समझाया वो लेडी ने भी समझ लिया ये दोनों लेडी रात के करीब साड़े-दस बज़े अपने हस्बंड को लेके मेरे घर पे आए सर मैंने क्या किया मालूम है दोनों पडोसन की हस्बंड के साथ मैंने मेरे हस्बंड को भी इढ़ा दिया तो मेरी तीसरी मिटिंग भी होगी तो इस तरह से सर मैं तीन मिटिंग करके आई और सर यूल बी सरप्राइस ये तीनों की insurance policy में बेच की आई देखिए दोस्तो 8 गंटा session में रहने के बाद assignment घर पे जाके 14 लोगों का खाना पकाने के बावजूत भी ये lady ने ठान लिया था कि yes मुझे हर front के उपर मुझे काम करना है तो बड़े आसानी से कर लिया If you are lady, it's a very good opportunity आप सोचिए timing की कोई limitation नहीं है आप सोचिए there is no bossing आप part time काम कर सकते है Even मैं एक हैसता हूँ कि अगर bossing नहीं है तो harassment नहीं है अज ladies लोगों को आप देख रहे हैं कि बहुत जगह पे फलाने boss ने ये lady के साथ वो किया फलाने boss ने फलाने lady employee के साथ में ये किया आज film industry के अंदर में me too, me too चल रहा है हर जगह पे me too, me too हो रहा है आप सभी को पता है तो इसका मतलब क्या है कि lady का harassment होता है अपने इस business के अंदर में कोई harassment की कोई गुंजाईश नहीं आप बोलोगे लेकिन सर हमें लोगों के घरों में जाना पड़ता है येस मैं मानता हूं लोगों के घरों में जाना पड़ता है यही तो हमारा plus point है क्योंकि आप लोगों के घरों में जा रहे लोगों के घरों में जा रहे तो उनके बच्चे है है उनकी बीवी है कोई आपसे अरेस्मेंट नहीं कर सकता और कुछ वन परसंट या पॉइंट परसंट ऐसे बुरे लोगों को देखते हुए हम 99.99 परसंट जो अच्छे लोग है उनको दो ब्लेम नहीं कर सकते हैं आप एक काम जरूर कर सकते हैं अगर आपको फिल भी फिर भी कहीं अनसिक्यारिटी फिल होती है आप आपके हस्बंड को साथ में लेकर जा सकते हैं आप आपकी छोटी बहिंप को साथ में लेकर जा सकते हैं आप बोलोगे ना husband है ना छोटी बहन है, husband जॉब में जाता है, husband को कोई interest नहीं मेरे business के अंदर में, कोई problem नहीं है, आप कोई lady agent के साथ में tie up कर सकते हैं, दो lady agent मिलके भी तो काम किया जा सकता है, अगर दो lady agent मिलके अगर काम करते हैं, एक meeting इस lady की, दुसरे meeting ये lady की, इस तरह से आप tie up कर लिजिए, दिन के पांच meeting कीजिए, छे meeting कीजिए, तीन meeting ये lady के, तीन meeting ये lady के, एक दूसरे का support भी रहेगा, सयोग भी रहेगा, और साथ साथ में आपका काम भी रहेगा, इससे भी एक कदम आगे, हमारे कहीं ऐसे lady performer agent है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आज परिनिता धमापुरकर बोलो, या सारंगदर मेडम बोलो, या lot of agent है, lady agent है, जो बहुत अच्छा काम, सुनीता कूंट है, हमारे अमदाबाद से, बहुत से lady agent जो है, बहुत अच्छा काम करी रहे, आज खैरू खाउटे हैं, गोवा से, she is doing wonderful job, तो ऐसे बहुत lady agent है, ये दो, और दो जन assistant और lady performer agent, हर जगह वे जाते, कहीं कोई problem नहीं है, और बहुत अच्छा business कर रहे है, दोस्तों तो मुझे ये जो woman's day है, 8 March को, मुझे लगा इसमें और additional मैं कुछ दे सकता हूँ, एक छोड़ी सी बात मैं करना चाहूँगा यहाँ पर, जितनी भी महिला है, उ देख लेना, उसका finance ministry important होती है, उसकी defense ministry important होती है, और उसकी education ministry important होती है, finance ministry है, वो देश की उननती के लिए होती है, उसके बाद में defense ministry है, दुसरों की बुरी नजर से उसको बचा के रखने के लिए होती है, और तीसरी जो है, वो ministry, education ministry, जो उस देश का भविश्य बनाती है, क्योंकि बच्चे अगर सुशिक्षित होंगे तो वो देश का भईविश्य कितना सुन्दर होगा कितना अच्छा होगा यह तिनों मिनिस्ट्री किसी भी देश की उन्नती के लिए बहुत जरूरी है आप सोचिए अगर भगवान का कोई देश है अगर भगवान का कोई प्रदेश है तो ब्रह्मा विश्णु और महेš इन तिनों ने यह तिनों डिपाटमेंट महिला को दे के रखे इसका मतलब आपको समझ मे रा bacteria कि महिला का importance कितना है कि ब्रह्मा विश्णु और महेश इन्हों ने यह तिंग डिपार्टमेंट इंको दिये आप देख लिए फिनांस मिनिस्ट्री किसको दिया है मालक्ष्मी अमारे साथ है यहां पर फिनांस मिनिस्ट्री मालक्ष्मी को दिया हुआ है लक्ष्मी देवी को दिया हुआ है डिफेंस मिनिस्ट्री दुर्गारानी को दिया हुआ है और एजूकेशन मिनिस्ट्री माता सरस्वती को दिया हुआ है तो अगर नारी का जिस भी नारी का हम सन्मान करें उनको इज्जत से देखें यह मेरा मैसेज है 8 मार्च के लिए और जब नारी की बात चल रही है तो कितनी महला है कितना सुन्दर काम कर रही है लाइसी के अंदर करनी द्वारका मैडम जागरूती हिंदूराव मैडम जागरूती के बारे में बताऊंगा लास्ट यह सी वस प्रेगनंट इन स्पाइट ऑप डैट ऑल्सों सीर्स क्वालिफाइड टू एमडीर्टी आप सोचिए प्रेगनंसी के दावरान भी उसने किस कदर काम किया होगा कई एजेंट ऐसे है कि कोई इस तरह की सिचुएशन नहीं है बट इंग स्पाइट ऑप डैट अलसो वो एक एमडीर्टी नहीं कर सकते यह लडी ने दो एमडीर्टी किया है तीन अजार की जॉब छोड़के डबल एमडीर्टी का परफोर्मेंस कर दिये मतलब समझ सकते हैं कि तीन अजार रुपए से छोड़के आज तीन लाख रुपिया महिना यह लेडी कमा रही है अगर मैं और लेडी की बात करूँ तो कादंबरी मेडम है कुमुदी नी भांगडे मेडम है जो दस साल से मडीर्टी कर रही है मानसी जड़गाओ कर है मिना शिंदे जो सिवोटी कर रही है दैन मेगना दुल्ला मिनाक्षी महाडी परिनीता नलावडे संगीता काडे श्रदा अडवेलकर स्नेहा मंजरेकर सोनाली खरोटे स्वाती कोकाटे समिता प्रभुदेशाई यह समिता प्रभुदेशाई आर्यम प्रभुदेशाई के मिसिस है और वो बैक उफिस संबालते थे लेकिन आरेम प्रभुदेशाई ने दीरे-दीरे करके उनको फ्रंट में लाए आज वो वन-टू-वन पार्टी के साथ में बैट के करते हैं मेरे एडवांस कोर्स के काफी सालों से वो एज़क कोच करके आ रहे हैं स्मिता बैडब किंजल पतेल जो वापी से बिलॉंग करते हैं सोनिया महरा स्मिता प्रभुदेशाई सी ओटी कर रही है सोनिया महरा डेली की एक डाइनेमिक लेडी है वो इतना अच्छा काम कर रही है एक अच्छी मल्टिनेशल कंपणी के अंदर में वो वर्किंग कर रही थी वो जौब छोड़के आज के तारिक में सोनिया महरा ृय要टी नाशिक्स , कि ंरानी Кिर्टी, किर्टिय पाइट6 बिलों करती है, सुनीता煥는데 से बूलेंग करती है, उरवशु जोष्व बडोदा से, काफी सालों कुछायक्ति warmरी canoe, कर रहे हैं अभी कुछ ही तिनों पहले दोस्तों एक दुखत घटना हुई कि हमारी संगीता कुपड़े करके जो हमारी एजन्ट है लेडी परफॉर्मर एजन्ट जो न्यू बॉम्बे से वाशिष से थी जैड़ें क्लब मेंबर थी गोवा का कन्वेंशन ओना एटेंड किया वहां से आते वक्त मुंबई आई और उनकी लड़की MBBS में नाकपूर में पढ़ाई कर रही है वहां पहुंचे उसके पहले उनको एक ब्रेंश्ट्रोक हुआ और इस दुनिया को छोड़के चली गए ऐसी कितनी महिला है जो इस तरह से काम कर रही है इस तरह से परफॉर्म सब्सक्राइब करिएं में पहलें में और एक दुर्म गहुंचे लेंगे और जरूर इस session के उपर में काम की सो मैंने strength के बारे में बताया limitations के बारे में भी बताया एक आखरी example मैं आप लोग के साथ में share करूँगा क्योंकि शायद हो सकता है आपने से कुछ लोग सोचें कि मुकेज भाई आपने ये सब बता दिया बहुत बहुत सिफ़त से आपने बता दिया लेकिन कहीं जगह पे जब party harassment पे उतर जाती है तो वहाँ क्या किया जा सकता है तो उस समय का एक अनुवे मैं आपके साथ में share करना चाहूँगा एक लेड़ी के पास एक लेड़ी जब एक party के पास गई उस party ने सीधा सीधा demand कर दिया कि मैड़म आप बहुत सुन्दर दिखते, आप बहुत अच्छे दिखते बुलि आप मुझे क्या दे सकते उसने बोला मैं अगले साल सर आपके घर पे एक बार नी आप मुझे एक बार बुला रहे हूँ मैं दो बार आउंगी एक रक्षा बंदन के दिनाओंगी और दूसरी भाई वीच के दिनाओंगी उसका चैरा उतर गया इसका मतलब यह है कि आपको मूत और जवाब जहां जरूरत पड़ी वहाँ पर मूत और जवाब देना पड़े आप बिलकुल मूत और जवाब दीजिए लोग सीधे हो जाएंगे लेकिन मैंने अगें मैं बार-बार कर रहा हूँ 99.99% अच्छे लोग है कहीं 0.01% अगर हैसे लोग सामने आ जाते है तो उस समय पे आप महिला है आप बहुत ताकत है आप लोगों में तो थैंक यू सो मच आप लोगों ने मेरे को सुना यहाँ पर और मैं उमीद करता हूँ कि आप अगला साल जो है वो बहुत अच्छे से आप बिताए बहुत अच्छा काम करके दिखाए घर को संबालते हुए सारी चीज को बैलेंस करते हुए जाने से पहले एक चोड़ा सा गाना मेरे को याद आता है मैं अकसर मेरे वर्क्शॉप के अंदर में गाना लेता हूँ बहुत सुन्दर गाना है कई बार मैं यह गाना लोगों को सुना चुका हूँ आज ये मौका है कि जब लिडी की बात यहाँ पर चल रही है तो ये गाना यहाँ पर एकदम परफेक्ट जगह पे मैच हो रहा है आप सभी ने सुना होगा मनाडे साब ने गाया हुआ जग गाना था उसके बोल ऐसे थे लागा चुनरी में दाग छुपाऊं कैसे घर जाऊं कैसे देख एक गाने के बोल से ये समझ में आता है कि किसी लिडी को किरेक्टर उसके किरेक्टर के बारे में कहा गया है कोरी चुनरिया आत मा मूरी मैल है माया जाल देखो आगे शब्द क्या है अगर आगे के शब्द को समझ पाए तो आपको समझेगा कि ये хर इनसان ने समझने वाली बात है भूल गई सब बचन पिता के हो गई मैं ससुराल में आके वो दुनिया मोरे बाबुल का अगर ये दुनिया ससुराल इसका मतलए हमारा जो पुछवी है इसको ससुराल का उपमा दिया हुआ है और परम पिता जो परमेशवर है तो परम पिता परमेशवर जो है वो बाबुल का घर बताया गिया है हम सभी को एक ने एक दिन इस दुनिया को छोड़के अगर जाना है लेकिन इसके अंदर में लेडी को क्यों मद्य नजर रखा हुआ है because इसका example इसलिए दिया हुआ है क्योंकि एक लेड़ी जो है वो ससुराल के अंदर में कितनी इज़त से पेश आती है कितनी मांदारी से पेश आती है तो इसके लिए लेड़ी केरेक्टर से बहुत कुछ सीखना है अगर अपना बेटा दस साल का बच्चा अगर उसको स्कूल जाना है सुबह साथ बजे उठना है बच्चे को तयार करके उसके लिए टिफिन बनाना है आज तक कोई मां ऐसी पैदा नहीं होई होगी कि भले उसको 104-105 का बुखार है लेकिन उस सुबह में उठे और अपने बच्चे के लिए टिफिन ना बनाए ऐसा आज तक कभी हुआ नहीं होगा हमेशा ये लेडी क्या करती है तो कितना समर्पंड करती है सो लेडी से बहुत कुछ सीखना है सो सभी महिलाओं को मेरा सलाम है ये आने वाली आठ मार्च को महला दिन की शुब कामना है अभी से मैं आप लोगों को दे रहा हूँ तैंक यू सो मच और ग्यारा मार्च को अगले सोमर को एक बहुत सुन्दर टॉपिक के साथ मैं आऊंगा दोस्तो नेवर गिव अप जीवन में कभी हमने गिव अप नहीं करना चाहिए सो इसके बहुत अच्छे दृष्टान के साथ में हम लोग ग्यारा मार्च को मिलेंगे थैंक यू सो मच विश यू आल दे बेस आइस टाइम गॉड ब्लेस यू आल रुकियेगा सबस्क्राइब जरूर करना भाई और वो बेल्ड बटन है बेल्ड बटन उसको भी दबाना बाबाई